नमस्कार आप देख रहे हैं नियूज नेशन आपके साथ मैं हूलक्ष शर्मा विराट कोली इस से मैं सोशल मेडिया पे ट्रेंड कर रहे हैं यहां एक तरफ चेतन शर्मा ने जो उनके बारे में बूला वो उसको लेके सोशल मीडिया पे पूरा बवाल चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ विराट कोली ने जो सोशल पोस्त डाला है उसकी वज़य से भी वो ट्रेंडिंग टॉपिक बने हुए हरा कि जो विराट ने डा के बहुत मज़ा आया और बहुत लंबे समय बाद उन्होंने ड्राइविंग किये तो वह कह रहे हैं कि बहुत समय बाद दिल्ली में ड्राइविंग करके बड़ा मज़ा आया अब आप सभी को पता है कि विराट कोली दिल्ली के और दिल्ली के ही लड़के हैं दिल्ली से ही अपना पूरा करियर स्टार्ट किया है लेकिन अब मुंबई में सैटल्ड है, मुंबई में रहते हैं और दिल्ली उनका कम ही आना जाना रहता है लेकिन जब दूसरा टैस्स मैच भारत और और आस्ट्रेलिया के बीच अरुन जेटली स्टेडियम में खेला जाएगा तो इसके लिए वो दिल्ली आये हुए है और जब दिल्ली आये हुए है तो दिल्ली की सड़कों पर उन्होंने अपनी जो ड्राइविंग स्किल्स है वो भी दिखाई अब जो आपको पोस्ट दिखाई विराट कोली की वो तो आप कुछने देखी लिए आपको पहले हमने दिखाई है लेकिन अब जिस कार से वो स्टेडियम पहुचे है या जिस कार से उन्होंने वो पोस्ट डाली है वो भी हम आपको दिखाते हैं तो देखें यह है वो कार जि इंडिया के कप्तान पूर्व कप्तान जब स्टेडियम में इस कार से आए तो आप खुदी अंदाजा लगाई है कि क्या माहौल होगा जब स्टेडियम में एक कार खड़ी हुई है तो सभी का ध्यान इसी की तरफ गया सोशल मीडिया पर इस कार की फोटो लगा तार वाइर हो इस वज़े से विराट कोली का पोस्ट वाइरल हो ही रहा है इसके साथ ही एक कार ये कार जो हम आपको दिखा रहे हैं यह वही कार है जिससे जिसमें बैट कर उन्होंने पोस्ट किया था जिसमें बैट कर वो स्टेडियम पहुचे है और ऑस्ट्रेलिया को धूल चटाने की तैयारी कर रहे हैं तो विराट कोली के बारे में आप क्या कहेंगे चेतन चर्मा ने जो बयान दियेए उस बारे में आप कैसी लगी कमेंट बोक्स में जरूर बताएं इसके अलावा निउस देशन को आप तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्से जल्द कर लीजे बहु झाल, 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 झाल